दोस्तों पिछले video में हमने float switch क्या होता है उसका वर्किंग इंटरनल मैकेनिज्म देखा था। अगर आपने वो video नहीं देखा है तो यहाँ देख सकते हैं। आज के इस video में हम देखेंगे कि float switch को टैंक में कैसे डालते हैं और इसके एन ओ एन सी दोनों कनेक्शंस को और अच्छे से समझेंगे। तो आपके बिजी शेड्यूल का ध्यान रखते हुए बिना किसी देरी के video को करते हैं जल्दी से शुरू। जैसा आपको पता है float switch में एक बॉल मैकेनिज्म होता है जिसमें float switch नीचे जाने पर यानी टैंक एम्प्टी होने पर और float switch ऊपर आने पर यानी टैंक फुल होने पर हमें दो सिग्नल आउटपुट मिलते हैं। तो मोटर से कनेक्शन करने से पहले आपको मल्टीमीटर से एक बार N O N C contact को देख लेना होगा। मोस्टली ब्लैक वायर इसमें कॉमन होती है और बाकी जो दो वायर्स होते हैं उनमें से एक एन ओ और एक एन सी होती है। समझते हैं दोनों कनेक्शंस को। मोटर को हमने कनेक्ट किया है नॉर्मली ओपन कनेक्शन से, तो जब टैंक एम्प्टी होने वाली होगी तब float switch नीचे की ओर जाएगा यानी मेटल बॉल नीचे की ओर जाएगा और एनओ पॉइंट का कनेक्शन कॉमन से कंप्लीट होने की वजह से मोटर ऑन हो जाएगी। लेकिन अगर आपको अपोजिट कनेक्शन चाहिए यानी float बॉटम पर जाने के बाद मोटर ऑफ होनी चाहिए तो आपको मोटर को एनओ की जगह एनसी से कनेक्ट करना होगा। तो जब टैंक एम्प्टी होने में आएगी या जब float switch नीचे की ओर जाएगा तब कॉमन के साथ कनेक्शन ब्रेक होने की वजह से मोटर ऑफ हो जाएगी। दोस्तों ये कनेक्शन हमने डायरेक्ट दो सौ तीस वोल्ट ए सी के साथ किए हैं। float switch को आप दो सौ तीस वोल्ट ए सी पर ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन ये आठ एम्पियर से दस एम्पियर तक का ही लोड हैंडल कर सकता है। यानी अगर लोड दस एम्पियर या उससे ज्यादा रहेगा तो वायर जलने का खतरा हो सकता है। तो इस केस में आप कॉन्टेक्टर या फिर हाई एम्प रेटिंग जैसे पच्चीस एम्प का रिले यूज कर सकते हैं depending upon the load. Connections में दोस्तों याद रखें एक टैंक के लिए एक float switch सफिशिएंट है, लेकिन अगर आपको दो टैंक्स ऑपरेट करने हैं तो आपको दो float switch लगेंगे। अगर दो टैंक्स ऑपरेट करनी है like upper tank and bottom tank जैसे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में होती है, तो इस केस में अगर आप दोनों टैंक्स को एक ही लॉजिक से कंट्रोल करना चाहते हैं तो आपको एक water level controller का यूज करना ही पड़ेगा। इस पार्ट को दोस्तों काउंटर वेट कहते हैं। ये हेवी होता है क्योंकि इसके अंदर सैंड होती है। इसे हम टैंक के सेंटर रेफरेंस पॉइंट पर फिट करते हैं। अगर टैंक छह फीट की है तो इसे तीन फीट पर लगाते हैं। तो जब आप float switch को आपके टैंक में फिट करने जाए तब सबसे पहले float switch की वायर को काउंटर वेट के थ्रू बाहर निकाल ले, कुछ इस प्रकार से। इस काउंटर वेट में ये वायर अच्छे से फिक्स हो जाती है। उसके बाद अपने टैंक के बाहर इसे लगाकर चेक कर ले कि काउंटर वेट बराबर या अप्रोक्सीमेटली सेंटर पर ही है या नहीं। ये होने के बाद आप इसे टैंक के अंदर डाल लें। तो दोस्तों जब टैंक फुल हो जाएगी तब ये स्विच ऊपर आएगा, यानी काउंटर वेट के ऊपर आते ही ये मोटर को ऑफ कर देगा और टैंक एम्प्टी होते ही मोटर ऑन कर देगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप कनेक्शंस करके float switch को आपके टैंक में इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप इस float switch को खरीदना चाहते हैं तो हमने कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। I hope कि आज का हमारा ये video आपको समझ आया होगा।
दोस्तों अगर आपको किसी भी पार्ट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन या डाउट है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पर हमें डी एम कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
अगर आपके कोई सवाल या सुझाव होंगे तो उन्हें हमें कमेंट करना ना भूलें। अगर हमारा कंटेंट आपकी लाइफ में ज़रा भी वैल्यू ऐड करता है तो लाइक के साथ सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप ही को दिखेंगी। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।